दीदी आप मन से थोड़ा से सवाल पूछना रही से, जैसे कि आप मन हाँ यहाँ पे दर्शन करे बर आओ तो क- कहाँ से रहो आप मन गाँव?
इधर पड़ता है आपका गांव?
बस दो तीन किलोमीटर।
इधर लगा है।
हाँ।
तो फ्रेंड ये है यहाँ पर लिखा हुआ है जूता चप्पल यहाँ पर रख।
Hello guys, welcome back my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है मेरे कॉर्नर ब्लॉग वीडियो पर। आशा करते हैं फ्रेंड आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप लोगों के लिए फिर से एक नई वीडियो लेकर आया हूं। जैसे कि हमने अपनी पिछली वीडियो में बहुत सारे शिवलिंगों का आपको वीडियो दिखाया, हमारी पिछली वीडियो में आप लोगों ने देखा रहा होगा और बहुत ज़्यादा प्यार दिया, सपोर्ट किया। वैसे ही मैं फिर से आप लोगों को एक नई जगह पर लेके आया हूं जो कि छत्तीसगढ़ के धमतरी जिला से लगभग 70 से 75 किलोमीटर दूर नगरी सेवा क्षेत्र में पड़ने वाला कोटाभरी नामक एक गांव है, जहां के जंग, घने जंगल में कोटेश्वर नाम का एक चमत्कारी शिवलिंग है जो धरती को चीर के निकला हुआ है। तो चलिए फ्रेंड मैं यहाँ पर पहुँच गया हूँ और आपको अद्भुत चमत्कारी शिवलिंग दर्शन कराते हैं। और ये है वो वहाँ तक जाने का मार्ग, आप देख सकते हैं हम लोग काफ़ी नज़दीक में पहुँच गए हैं, यहाँ से लगा हुआ है। तो चलिए फ्रेंड आप हमारी वीडियो पर ऐसे ही बने रहिए। तो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं बोर्ड लगा हुआ है कोटेश्वर पहुँचने का मार्ग, और इस तरफ देख सकते हैं ये रास्ता है जाने का, और इस तरफ आपको दिखाते हैं ये रास्ता है इधर से आने का है। जैसे कि आप आओगे धमतरी से नगरी सिहावा क्षेत्र में तो इधर से आने का मार्ग है। आप पेट्रोल टंकी से कट सकते हो, सामने में पेट्रोल टंकी मिलेगा। जैसे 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 आप धमतरी से कटोगे तो धमतरी से निकलोगे तो आप आगे की साइड आओगे तो आपको 50 से 60 किलोमीटर के अंतराल में एक पेट्रोल पंप मिलेगा, वहाँ से कोटेश्वर जाने का मार्ग आपको मिल जाएगा। और जैसे ही आप यहाँ पर कोटेश्वर के पास आओगे तो यहाँ पे लिखा है कोटेश्वर पहुँचने का मार्ग, और यहाँ से कोटेश्वर लगा हुआ है सौ से डेढ़ सौ मीटर की दूरी पर लगा हुआ है। तो चलिए फ्रेंड हम चलते हैं उस अद्भुत चमत्कारी शिवलिंग के पास में और आपको दर्शन कराते हैं भगवान भोलेनाथ का। तो फाइनली फ्रेंड मैं यहाँ पर पहुँच गया हूँ और आप देख सकते हैं इधर कुछ काम वगैरह चल रहा है यहाँ पे, और मैं उस तरफ चलूँगा जहाँ पे आपको शिवलिंग को दिखाना है, आपको दर्शन कराना है। और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ लोग खाना वगैरह खा रहे हैं। यहाँ पे काम करने के लिए आते हो क्या आप लोग? कहाँ से हो? अछोली। किधर पड़ता है आपका गांव?
बस दो तीन किलोमीटर।
इधर लगा है।
हाँ।
चलिए फ्रेंड हम आगे की तरफ चलते हैं और आपको चमत्कारी शिवलिंग का दर्शन कराते हैं। तो धरती से निकला हुआ है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ पर भक्तों की भीड़ यहाँ पर लगती है, और जिस तरफ शिवलिंग है मैं उस तरफ आपको लेके चलता हूँ। और यहाँ पर है पानी का टंकी, सौर ऊर्जा, यहाँ पे लाइट वाइट का सबका यहाँ पर व्यवस्था किया गया है यहाँ पर। तो हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो फ्रेंड ये है यहाँ पर लिखा हुआ है जूता चप्पल यहाँ पर रख के जाना है। और इस तरफ देख सकते हैं सीढ़ी काफ़ी अच्छा यहाँ पर बनाया गया है उस तक जाने के लिए, शिवलिंग तक पहुँचने के लिए। और बहुत ही सुंदर जगह है, काफ़ी सुंदर वातावरण है यहाँ पर, काफ़ी अच्छा लग रहा है।
तो फाइनली फ्रेंड मैं पहुंच गया हूं उस जगह पर जिस जगह पर आपको कराते हैं अद्भुत चमत्कारी शिवलिंग का दर्शन। आप घर बैठे यहाँ का दर्शन कर सकते हैं। काफ़ी शांत जगह पे ये शिवलिंग है और ये घने जंगलों के बीच में है। और इस तरफ देख सकते हैं यहाँ पर दीप यहाँ पर जल रहा है, दीप जलाए हुए हैं यहाँ पर। और इस तरफ चलते हैं हम, यहाँ पर है हमारा नंदी महाराज। तो ये है यहाँ पर नंदी महाराज। और उसके बाद हम आपको दर्शन कराएंगे। यहाँ पर है यज्ञ कुंड और इस तरफ है हमारा शिवलिंग जिसका दर्शन करने के लिए आप इंतज़ार कर रहे थे। काफ़ी सुंदर सा शिवलिंग है जो धरती को चीरते हुए निकला है, आपको दिखाते हैं। और काफ़ी अच्छा है, जो भभूत यहाँ पर लगाते हैं ऐसा लगता है जब पूजा पाठ करते हैं तो। और यहाँ पर चरण पादुका है, दीप वगैरह जलाए हुए हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर भगवान शिव जी का त्रिशूल और पीछे में आपको नाग देवता दिखाई देंगे। तो चलिए फ्रेंड हम आपको बैक साइड से दिखाते हैं, पीछे साइड से जस्ट। दीदी आप मन से थोड़ा से सवाल पूछना रही से, जैसे कि आप मन हाँ यहाँ पे दर्शन करे बर हो तो क- कहाँ से रहो आप मन हाँ?
हम्म,
बिलभद्र के ना। अच्छा, तो अ, शिवलिंग के बारे में आप मन कुछ कहा रहे हो कि पुराना टाइम पे आ रहे तो छोटे रही ऐसे करके, तो अभी कैसे लगा थे ना के?
हाँ। मतलब बड़े हो गए हैं, मोटा हो गए, उसमें पतला रही हम सब एकदम शुरू शुरू में आ रहे हैं।
अच्छा, शुरू शुरू में आ रहे तो छोटे रही से।
कुछ नहीं बने रही। कुछ नहीं बने रही से, सब ऐसी निकले रही तो सब आए नहीं दर्शन करे हम मना रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म।
रोड वगैरह कुछ नहीं, ए मन कुछ कुछ नहीं रही से, बस ऐसी खाली निकले रही से तो सब आ रहे हैं।
हम्म।
हाँ वहाँ बन के बना था किशनपुर निकले हैं, कुरकुरा निकले हैं।
हमारे तो गए रहे नौ दिन।
और यहाँ पे देख सकते हैं ये, अ, कुंड में, यज्ञ कुंड में हवन वगैरह करते हैं यहाँ पर। अ, यहाँ पे देख सकते हैं आग जलाए हुए हैं हवन करने के लिए। और ये कक्ष है छोटा सा, यज्ञ कुंड, यज्ञ कक्ष इसको बोलते हैं। छोटा सा खुला बनाया गया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इस तरफ मैं आपको दिखाता हूँ, आपको बैक साइड से, आपको पीछे की तरफ से मैं दिखाता हूँ शिवलिंग को, आप देख सकते हैं।
अभी तो समय लगे तो वो तो मन गिरा था कितना समय।